So hey guys, welcome to another video. आज को हम बात करूँगा इंडियन कोस्ट गार्ड रैली भर्ती 2022 बैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, नाविक डीवी और जीडी की ऑनलाइन या एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है। इसके अंदर कैसे आवेदन करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी डिटेल्स है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, क्या दौर है, कैसे इसको अप्लाई करना बिल्कुल आसान ही तरीके से, ये सारा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय लेते हुए। अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो वन थाउजेंड प्लस लाइक का टारगेट, हंड्रेड प्लस शेयर का टारगेट है, तो जल्दी से पूरा कर देना। सो गाइस, बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, Indian coast guard open rally की रिक्वायरमेंट की नई नोटिफिकेशन आ चुकी है। इसके अंदर कैसे आवेदन करना सबसे पहले ये आपको बता दूं, और कितनी पोस्ट है, और बहुत बड़ी खुशखबरी है जो लोग Indian coast guard open rally की वैकेंसी की वेट कर रहे थे। सबसे पहले डिटेल्स की बात करें यहाँ पर, तो सबसे पहले डिटेल्स के अंदर जो है वो ऑर्गेनाइजेशन बोर्ड नेम क्या होगी, तो कोस्ट गार्ड की यहाँ पर तरफ से ये नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। पोस्ट नेम क्या होगी, तो नाविक डीवी और कांस्टेबल डीवी की जीडी की पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, यानी कि डोमेस्टिक ब्रांच और जनरल ड्यूटी की आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। वैकेंसी जो है ओपन रही है, जॉब कैटेगरी डिफेंस की जॉब आपको देखने को मिलेगा। Job location all over India, पूरे भारत के अंदर आपको कहीं पर भी जॉब प्रोवाइड की जाएगी। Who can apply, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट्स, पूरे भारत के बच्चे इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। Exam centre all over India, India के अंदर कहीं पर भी आपके आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराई जा सकती है। जेंडर की बात करें तो ओनली फॉर मेल कैंडिडेट्स ही इसके अंदर भाग ले सकते हैं। रैली जो स्टार्ट कब से, ये मैं आपको नीचे बताऊंगा नोटिफिकेशन के अंदर। एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन है, अपने फ़ोन से भी आवेदन कर सकते हो और बहुत सारे बच्चों ने आवेदन कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे बच्चों का आवेदन हो चुका है, वो अपने फ़ोन से ही आवेदन कर लिया है। अगर आप भी करना चाहते हैं तो आप भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। एप्लीकेशन फ़ी मात्र आपसे कोई फ़ी चार्ज नहीं कर रही है, ना ही जनरल, ना ही ओबीसी, ना ही एसटी के लिए, सारे बच्चों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि free of cost form apply कर सकते हो। किसी भी तरीके से पेमेंट आपको नहीं करनी पड़ेगी। इसके अंदर जो आपसे मांगी जा रही है वो एज लिमिट, आपका एज लिमिट कितना होना चाहिए, आयु सीमा कितना रहना चाहिए, तो मिनिमम आपका जो एज लिमिट होना चाहिए वो सेवनटीन ईयर यानी कि सत्रह साल, और मैक्सिमम की बात करें तो पच्चीस साल। अगर आप सत्रह से पच्चीस के बीच बिलोंग्स करो या फिर इस एज लिमिट के अंतर्गत आते हो तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। बात करते हैं इसके अंदर और भी डिटेल्स के बारे में, आपको कितना सैलरी मिलेगा, कितना पेमेंट मिलेगी, तो पर मंथ आपको जो है वो इक्यावन हज़ार सात सौ स्टार्टिंग है और उनहत्तर हज़ार सौ रुपया पर मंथ तक आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर और भी डिटेल्स की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका कितना होना चाहिए, आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो होना चाहिए वो दसवीं पास। अगर आप दसवीं पास किसी भी बोर्ड से, किसी भी स्कूल से, किसी भी राज्य से, किसी भी कॉलेज से अगर आप पास हैं तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हो। हर एक सब्जेक्ट में आपको थर्टी मार्क्स ही चाहिए टेंथ के अंदर, तो आप पासिंग सर्टिफिकेट ला सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर जो है टेंथ पास का आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर अटैच करना पड़ेगा। इसके अंदर बात करते हैं पर कांस्टेबल फिजिकल एलिजिबिलिटी डिटेल्स के अंदर, यानी कि कोस्ट गार्ड के अंदर आप फॉर्म अप्लाई करते हो तो इसके अंदर आपको जो चाहिए वो हाइट कितना होना होना चाहिए, तो एक सौ बासठ सेंटीमीटर। वहीं आपका नॉर्थ जोन से कोई बच्चे बिलोंग्स करे तो एक साठ, चेस्ट आपका पैंसठ सौ सत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए। इसके अंदर रनिंग टेस्ट की बात करें तो 1.6 किलोमीटर रनिंग करना पड़ेगा, वो भी सेवन मिनट्स के अंदर, टेन पुशअप और ट्वेंटी स्क्वाट्स। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरह से होने वाले है, सबसे पहले आपका फिजिकल लिया जाएगा, मेडिकल, रिटेन और डॉक्यूमेंट और स्किल टेस्ट, फिर मेरिट लिस्ट, यानी कि छः तरीके से आपको जो है वो क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगी।
बात करते हैं इसके अंदर कैसे इसको डॉक्यूमेंट लगानी पड़ेगी, तो photo and signature, education certificate, domicile और पैन कार्ड, आधार कार्ड में से किसी आपको एक आईडी प्रूफ लगानी पड़ेगी। इसके अंदर कैसे इसको अप्लाई करना, हॉट अप्लाई करके दिया गया, हिंदी इंग्लिश दोनों में आप देखकर भी आवेदन कर सकते हो अपने फ़ोन से। बात करते हैं कब से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट है, तो 8 सितंबर 2022 से फॉर्म जो स्टार्ट हो चुकी है और 19 सितंबर 2022 तक यहाँ पर चलेगी। तो 8 से 19 के बीच आवेदन करना बिल्कुल आसानी तरीके से कर सकते हो, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो बिल्कुल। यहाँ पर कहाँ से करना है, तो यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया गया, Dawnload Notification का लिंक दिया गया, ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक दिया गया। यहीं से आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन होगी। तो मैं इस वेबसाइट का पूरा लिंक नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर गूगल में भी सर्च करके जा सकते हो, Sarkari government vacancy .com, चले जाना, पूरी डिटेल के साथ अप्लाई कर सकते हो। तो बस वीडियो को एंड करते हैं, आते हैं तो जय हिंद, जय भारत।